यहाँ पे सिर्फ फीचर्स में चेंजेस नहीं हुए हैं भाई, प्राइसेस में भी डिफरेंसेस मिल गए हैं। न्यू tata का लोगो देखने को मिल जाएगा, हाइपर स्टाइल व्हील्स यहाँ पे अपने को मिल रहे हैं, दोनों के दोनों रिमोट की मिल रही है, चार स्पीकर्स के साथ में दो ट्विटर्स मिल जाते हैं, कुशन कंफर्ट बहुत बढ़िया यहाँ मिलने वाला है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ मिल जाते हैं। तो ऐसा कुछ welcome करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, मतलब ऐसा प्रीमियम म्यूजिक सिस्टम अपने को tata में ही देखने को मिलता है। जो रिफाइनमेंट लेवल है ना, पहले से बहुत ज्यादा इंप्रूव हो गया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata punch का accomplished वेरिएंट। अब यार न्यू जो 2024 में अपने को कुछ चेंजेस मिल जाते हैं tata punch में। अब यहाँ पे सिर्फ फीचर्स में चेंजेस नहीं हुए हैं भाई, एक फैब आ गया है तो यहाँ पे अपने को कुछ प्राइजेस में भी डिफरेंसेस मिल गए हैं। तो सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में बात करने वाले हैं, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो एंड तक बने रहिए। और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से Subscribe बटन प्रेस करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। स्टार्ट करेंगे इसके प्राइसिंग से, उसके बाद वॉक अराउंड देखेंगे, तो वन बाय वन अपन सारी डिटेल्स देखते हैं। तो सबसे पहले जो अपडेटेड प्राइस है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो एक्स शोरूम प्राइस की बात करें, जो न्यू प्राइसेस है वो सात लाख पचासी हज़ार में अपने को आ जाती है। On Road Price की बात करें तो लगभग नौ लाख छः हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। और इस वक्त अपन है Sunil automotive Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, कॉल करके आप विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अब इसका वॉक अराउंड। सबसे पहले जो फ्रंट प्रोफाइल है वो देखिए। तो फ्रंट प्रोफाइल में जो चेंजेस है बिल्कुल आपको नोटिस हो रहे होंगे। ओवरऑल विड्थ की अगर बात करें तो यहाँ पे सत्रह सौ बयालीस एम एम की ओवरऑल विड्थ मिल जाती है। सेंटर में अपने को न्यू tata का लोगो देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल यहाँ से थ्री डी लोगो चले गया है और ये न्यू लोगो अपने को मिल जाता है। अब पियानो ब्लैक में अपने को ग्रिल मिल जाती है। अब दोनों जो पायलट लैंप है उसको कनेक्ट करती हुई अपने को एक क्रोम लाइन मिल जाती है। अब हेडलैम्प्स के अगर सेटअप की बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को पायलट लैम्प मिल जाता है, साइड में टर्न सिग्नल्स और नीचे अपने को रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। अब लो बीम हाई बीम ये सिंगल यूनिट काम करने वाली है और उसके नीचे अपने को फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। तो accomplished वेरिएंट में अपने को फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। अब नीचे देखिए ट्राई एरो का डिज़ाइन मिल जाता है बम्पर में। अब फ्रंट प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ मिल जाते हैं। तो न्यू tata का लोगो मिल गया अपने को फ्रंट प्रोफाइल में। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं, माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में अपनी जो punch है ना भाई वो मिलती है। साथ में यहाँ पे जो इसको एकदम अलग बनाती है अपने सेगमेंट में वो है इसकी build quality. Five star rating वाली अपने को कार मिलने वाली है भाई। इस सेगमेंट में तो क्या, इससे ऊपर वाली सेगमेंट में भी कई बार अपने को ये रेटिंग नहीं मिल पाती। तो ये इसकी यूएसपी है। अब देखिए यहाँ पे जो क्लैडिंग है और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी काफ़ी बढ़िया मिलता है। इसमें 187 एम एम का यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस अपने को मिल जाता है। अब व्हील्स के अगर सेक्शन की बात करें तो वो अपने को मिल जाते हैं one eighty five seventy R fifteen, fifteen inch के व्हील्स अपने को मिल जाते हैं। हाइपर स्टाइल व्हील्स यहाँ पे अपने को मिल रहे हैं और पूरा पियानो ब्लैक का यहाँ पे ट्रीटमेंट भी अपने को मिल जाता है। अब फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है।
अब ओ की अगर बात करें तो बॉडी कलर्ड अपने को मिल रहे हैं, टर्न सिग्नल्स इंटीग्रेट किए और ये जो ओ है इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल का ऑप्शन यहाँ अपने को नहीं मिलता। डोर हैंडल्स अपने को बॉडी कलर्ड मिल जाते हैं। बी पिलर ब्लैकड आउट किया हुआ है और यहाँ पे जो ग्लास एरिया है वो देखिए, बहुत ज़बरदस्त ग्लास एरिया भी मिल जाता है। अंदर से काफ़ी ज़्यादा एरी फील होने वाला है अपने को। अब साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो अंडर फोर मीटर है अपनी Tata Punch. ओवरऑल अगर लेंथ की बात करें तो यहाँ पे अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम की लेंथ मिल जाती है। विड्थ मैंने आपको बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो यहाँ पे चौबीस सौ पैंतालीस एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया स्पेस अपने को अंदर भी मिलता है और वो भी अपन जाके चेक करने वाले हैं। अब साइड में अपने को फ्यूल फिलर कैप दिख रहा है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे अपने को 37 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज पहले से इम्प्रूव हो गया है, रिफाइनमेंट इंप्रूव हो गया है, तो भाई माइलेज भी यहाँ पे इंप्रूव हो गया है। अब वो कितना है तो अपने को 20 से 21 के एम तक का भी जो माइलेज है ना, पंच इजीली निकाल देती है। अब आपके पास अगर Tata Punch है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे कितना माइलेज मिलता है। तो साइड प्रोफाइल यहाँ से कंप्लीट होती है। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो ऊपर अपने को पावर एंटीना मिल जाता है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है, सेंटर में tata का लोगो मिल जाता है। अब रियर साइड में भी न्यू tata का लोगो अपने को मिल जाता है। उसके नीचे rear view camera, bold punch की बैजिंग यहाँ पे अपने को मिल जाती है। अब टेल लैंप्स के सेटअप की अगर बात करें तो यहाँ पे एलईडी सेटअप अपने को मिल जाता है। टर्न सिग्नल्स और रिवर्स पार्किंग लैंप अपने को साइड में इंटीग्रेट किया हुआ है। अब नीचे साइड अपने को दो रिफ्लेक्टर्स और दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं। और रियर प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ मिल जाते हैं। अब बूट स्पेस ओपन करना है तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर भी अपने को मिल जाता है। इसको अपन जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए एक रिक्वेस्ट सेंसर, दो लाइट मिल जाती है, पार्सल ट्रे का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो भाई सेकंड टॉप वेरिएंट है, फीचर्स इंटीरियर एक्सटीरियर में बहुत तगड़े अपने को मिल रहे हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे जो बूट स्पेस है वो भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल रहा है। तीन सौ छियासठ लीटर का यहाँ पे अपने को बूट स्पेस मिल जाता है। काफ़ी इनफ है इस सेगमेंट के लिए, काफ़ी डीप भी दिया हुआ है, मतलब बड़े बड़े बैग्स यहाँ ईजिली आने वाले हैं। इस साइड अपने को एक हुक मिल जाता है और एक इस साइड, और अपने को यहाँ पे बूट लाइट भी मिल जाती है, तो ये काफ़ी बढ़िया है। अब इसके अंदर देखिए तो अपने को जो स्पेयर व्हील है उसके अगर साइज़ की बात करें तो वो मिल जाता है अपने को 15 इंच का नॉर्मल स्टील रिम। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे स्पेस मिल रहा है। ऊपर मिल जाती है अपने को क्लैडिंग और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो ये हो गया। तो रियर प्रोफाइल यहाँ से कंप्लीट होती है। तो मुझे लगता है अब एक्सटीरियर की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है। अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो उसके लिए चाहिए अपने को चाबी। तो देखिए ऐसे कुछ चाबी यहाँ पे मिल जाती है, दोनों के दोनों रिमोट की मिल रही है। फंक्शंस की बात करें तो यहाँ पे lock, unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। पीछे tata का लोगो यहाँ पे मिल जाता है। रिक्वेस्ट सेंसर भी यहाँ पे अपने को मिल रहा है, कीलेस एंट्री का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। अब डोर पैनल की अगर बात करें सबसे पहले तो देखिए इसको अपन यहाँ पर रख देते हैं चाबी को।
ये हो गया। अब डोर पैनल की बात करें तो डुअल टोन में अपने को मिल रहा है। चारों पावर विंडो के बटन ORVM को एडजस्ट करने के लिए और नीचे बॉटल होल्डर और डेडिकेटेड यहाँ पे अम्ब्रेला होल्डर भी मिल जाता है। अब नीचे स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। स्पीकर्स के सेटअप की अगर बात करें तो यहाँ पे चार स्पीकर्स के साथ में दो ट्विटर्स मिल जाते हैं। तो ये है इसके साउंड का सेटअप। अब सीट्स की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए फैब्रिक अपोस्ट्री मिल रही है, लेकिन यार काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का फैब्रिक यहाँ है और कुशन कंफर्ट बहुत बढ़िया यहाँ मिलने वाला है। और इस सीट में अपने को हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी मिल जाता है। अब एडजस्टेबल अपने को हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। तो अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो ये अपन आ गए अभी इंटीरियर में। चेंजेस अंदर बहुत सारे अपने को मिलने वाले हैं, तो वो भी मैं आपको वन बाय वन बताते चलूँगा। तो सबसे पहले सीट को अपन पीछे कर लेते हैं और एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स है वो देखिए। आगे बढ़ने से पहले जो नए भाई लोग जुड़े ना, फटाफट से सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो। भाई बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो क्यों कंजूसी करना, दबा दो सब्सक्राइब बटन। तो स्टार्ट करते हैं स्टेयरिंग व्हील से। तो डी कट शेप में स्टेयरिंग व्हील अपने को मिल जाता है। सेंटर में अपने को न्यू tata का लोगो मिल जाता है, मतलब जहाँ पे भी आप लोगो देखेंगे ना वो अपने को न्यू मिलने वाला है। स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ मिल जाते हैं। अब लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम के और टेलीफोनिक के कंट्रोल्स और राइट साइड में अपने को क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। अब इसके एडजस्टमेंट की अगर बात करें तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता है। लेफ्ट साइड में वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में हेडलैम्प के कंट्रोल मिल जाते हैं। अब क्लस्टर को अपन ऑन करके देख लेते हैं तो अपने को तो राइट साइड में अगर देखें तो यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, फॉग लैम्प्स का, इको सिटी मोड का बटन, डोर लॉक करने के लिए, और यहाँ पे आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। अब देखिए इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल हो गया है। ये भी एक चेंज है जो अपने को tata punch में मिल जाता है। अब लेफ्ट साइड में अपने को टैकोमीटर मिल जाता है, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में फ्यूल गेज और ऊपर अपने को टेम्परेचर गेज मिल जाता है। अब इस एमआईडी में क्या क्या मिलता है, अब देखिए यहाँ पे अपने को स्पीड दिखाएगा। अब डोर्स कौन से ओपन है यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है, साइड में ट्रिप दिखा रहा है, यहाँ पे एवरेज दिखा रहा है, इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी अपने को सेंटर में मिल जाता है। तो भाई एवरेज देखो आप सबसे पहले 19.9 का तो माइलेज अभी शो कर रहा है, मतलब आप समझ ही सकते हैं कि जो ए आर आई क्लेम्ड माइलेज है उससे ज़्यादा का भी आप इससे परफॉर्म कर सकते हैं। तो trip A, trip B, odometer और यहाँ पे रेंज दिखा रहा है। तो इतने कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, वो भी हरमन पावर्ड ही मिल रहा है। तो भाई हरमन पावर्ड ही यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम मिलते हैं और इसकी जो क्वालिटी होती है ना भाई बहुत ज़बरदस्त, मतलब ऐसा प्रीमियम म्यूजिक सिस्टम अपने को tata में ही देखने को मिलता है। इस प्राइस रेंज की मैं बात कर रहा हूँ। नीचे अपने को हैजार्ड का बटन, एसी वेंट और यहाँ पे डुअल टोन में डैशबोर्ड मिल जाता है। उसके नीचे यहाँ पे मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं और यहाँ पे 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी कनेक्टिविटी और एक यहाँ पे अपने को टाइप सी का चार्जिंग सॉकेट भी मिलता है भाई। तो ये बहुत बढ़िया है, पहले के जो मॉडल्स थे ना उसमें अपने को ये नहीं मिलता था। नीचे यहाँ पे अपने को थोड़ा स्पेस मिल जाता है, फ़ोन वगैरह अपन रख सकते हैं। फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। अब यहाँ पर रिवर्स कैमरे की क्वालिटी की अगर बात करें तो वो अपन देख लेते हैं।
तो ये देखिए ऐसे कुछ क्वालिटी मिल जाती है, तो काफ़ी क्लियर व्यू यहाँ पे मिल जाता है। और ये जो है बिल्कुल डायनामिक गाइडलाइन के साथ में भी आता है। पीछे साइड अगर देखें तो यहाँ पे थोड़ा स्पेस, कप होल्डर और यहाँ पे हैंड ब्रेक मिल जाता है क्रोम टिप के साथ में। और इस साइड अगर देखें तो यहाँ पे अपने को मिल जाता है ग्लव बॉक्स, वो भी यार साइज़ देखिए कितना बड़ा है। डेडिकेटेड लाइट भी यहाँ मिल रही है, तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे साइज़ मिल जाता है। ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर, सेंटर में आई मिल जाता है जो डे एंड नाइट अपन मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। कैबिन लाइट मिल जाती है, माइक, और इस साइड अगर देखें तो यहाँ पे अपने को मिल जाता है वैनिटी मिरर, तो ये काफ़ी बढ़िया है। तो फीचर्स काफ़ी बढ़िया अपने को यहाँ पे ऑफर हो रहे हैं। अब सेफ्टी फीचर्स की अगर बात करें तो बिल्ड क्वालिटी तो है ही तगड़ी, लेकिन साथ में अपने को फ्रंट में दो एयरबैग्स मिल जाते हैं, A B S E B D यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए अब सीट की अगर कंफर्ट की बात करें तो देखिए अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया मिल रहा है और कुशन भी बहुत बढ़िया मिल जाता है अपने को इन सीट्स में, और हाइट भी अपन एडजस्ट कर सकते हैं मैनुअली। नीचे साइड अगर देखें तो तीन पेडल्स और यहाँ पे एक डेड पेडल भी अपने को मिल जाता है। तो सीट को अपन कर लेते हैं एडजस्ट अपने हाइट के अकॉर्डिंग, तो ये हो गई है एडजस्ट। और चलते हैं अपन रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे कितना स्पेस मिल जाता है और क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो इसको करते हैं अपन ऑफ और चलते हैं रियर सीट में। अब रियर डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे देखिए पावर विंडो का बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। अब रियर सीट्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे विड्थ काफ़ी बढ़िया मिल रही है और जो हेडरेस्ट अपने को मिलते हैं वो फिक्स्ड मिल जाते हैं। तो बैठ के अपन जो स्पेस है वो भी अपन चेक कर लेते हैं। तो ये अपन आ गए हैं अभी रियर सीट में। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है, सीट अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। तो लेग रूम देखिए तो काफ़ी बढ़िया मुझे लेग रूम मिल रहा है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मतलब space and comfort rear seat में बहुत ज़बरदस्त मिल जाता है इस सेगमेंट के लिए। तो भाई ये बहुत ही ज़बरदस्त है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। सीट की बात करें तो तीन पैसेंजर इजीली बैठ जाएंगे, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट भी मिल जाते हैं और अपने को आइसोफिक्स यहाँ पे माउंट भी मिल जाता है। अब नीचे अगर हम्प की बात करें तो बिल्कुल भाई माइनर सा मिल जाता है, उसका कोई इशू नहीं है। इस साइड भी अपने को एक हुक दिख रहा है और एक इस साइड भी मिल जाता है, मतलब दोनों साइड हुक अपने को मिल जाते हैं। और जो एसी वेंट के साइड में जो सराउंडिंग दिख रही है ना भाई, वो भी एकदम हाईलाइट होती है यहाँ पे। तो चलिए मुझे लगता है रियर सीट की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, तो अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। और उसको ओपन करने के लिए ये देखिए, इसको अपन जैसे पुल करेंगे तो इंजन बे ओपन हो जाएगा। तो ये है tata punch का 1.2 लीटर का three cylinder petrol engine. Power performance यहाँ पे काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, साथ में जो रिफाइनमेंट लेवल है ना पहले से बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। अब पावर की बात करें तो लगभग पिचासी बी एच पी का पावर मिल जाता है, साथ में 115 एन एम का टॉर्क। और यहाँ पे जो माइलेज है भाई उसमें भी इंप्रूवमेंट आया है, 19 से 20 के एम तो कंपनी बोल रही है, उससे ज़्यादा का भी माइलेज इसके जो ओनर्स है ना वो इससे क्लेम करते हैं। ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए, A B S E B D की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है। तो ये था अपने पास tata punch का accomplished वेरिएंट। फीचर्स आपने देखे भाई काफ़ी बढ़िया अपग्रेड हो गए, न्यू कुछ टच इसमें देखने को मिले हैं अपने को जो 2024 में यहाँ पे ऐड कर दिए, तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फीचर्स के साथ में जो कंफर्ट का कॉम्बिनेशन है ना वो भी अपने को tata punch में मिल जाता है। और जो प्राइसिंग का अपडेट है वो भी मैंने आपको बता दिया।
अब इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो सात लाख पचासी हज़ार में आ जाती है। On Road Price की बात करें तो ये लगभग नौ लाख छः हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। एग्जैक्ट डिटेल्स के लिए कॉन्टैक्ट नंबर मैंने दे दिया है, तो कॉल करके आप बाकी सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी ये कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।